कि अज़िए अर्जून पटियाला आपके फिल्म आने वाली है कितने एक्साइटेड है फिल्म है और कितनी महिनत की है क्या प्रिप्रेशन से गुज़रे है बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ उसका रीजन यह है कि अफोर्स मैडॉक क्यों पिच्चर है और बिलजीत पाजी है वरुन पाजी है साथ में और उनके साथ तो एक कॉम्बिनेशन में तो यह वेरी हूमर्स तो बहुत ज़्यादा एक्साइट्मेंट है मिस्टर इंडिया युनिवर्स के बाद क्या आपने सोचा था कि मतलब इस तरह का ब्रेक मिलेगा क्योंकि वरुन भी है और बहुत अच्छी स्टार कास्ट है जिलजीत पाजी है फिल्म है जी मेरे ऐसा बिलकुल ही सोचा था बड़ लेकिन क्या बोलते हैं वो बोलते हैं कि ऊपर वाला महरबान तो बंदा पहलवान तो वही हुआ मेरे साथ जैसे मिस्टर इंडिया यूनिवर्स से वापसी आया तो बहुत बड़े प्रोटक्शन आउस ने विद इस स्टार्स आप्रोश में फर मूवी विच वही गूट क्या रेक्शन था जब पहले बार आपको मूवी उपर की गई और क्या मतलब सोच आपने क्या सोच रहे थे क्या किर्दार लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए और किसी का सजेशन लिया आपने इस के जाए जी जब मेरेकों अप्रोच हुआ था दना मेरे डिरेक्टर रोई दिलजीत पाजी यह वरुन पाजी है तो मैंने काया देफिनिटली और मैड़ के साथ में तो मूवी विल गूइन तो बहुत बहुत अच्छा लगा सुनके और फिर उनने बताया के नेगटिव है ग्रेशेड है और आपने प्लेटिव क्योंकि जो पास में जो शोर टी वी मेरा पॉजिटीव करेक्टर था तो में मैं तो मैं थे वागार या डेफिनिटली ओंबिनेशेन अच्छा है फिर मिंगाने बहुत अच्छे मेरा च्रीटर बहुत अच्छा है तो लेफिनिटली आ शोर खूँ एक शुट पर दे और बड़े पर भी पर आपको पता है कि आपको एक ही किरदार आप तीन साल से कर रहे हो और लेकिन मुवी में ही होता है कि एक मुवी खतम तो आपको ठीक है आपको वहां से बाहर आना है फिर आप उसे गैटर में आपका जाना और अधर्माइस I think कोई उसके अलब और कोई दिफरेंस नहीं है उसके लगाएं को थोड़ा किरदार के बेशा है नेगेटिव क्रदार का नाम क्या है चैकरता है तो मेरा क्रदार अनाम है बल्देव राणा और गून है एक ग्रेशेड पहुतstyर्व बहुत जाधा टाकतवर बहुत जाधा dominating personality है उसकी तो आज पर जितने भी लोग हैं उससे जितनी भी societies है even including the cops also जो पुलिस वाले भी हैं वही बहुत डरते हैं उसके पास कोई जाता नहीं है तो बहुत खौफ राक मेरा उसमें जो है image है और जो बाकी जितने भी करदार है वो सारे comedians है जो और जो villains है comedians है but मेरा करदार ऐसा जो कि बिलकुल serious है तो आप जो स्क्रीम पर देखो कि तो आप बोलो कि यार यह आया स्क्रीम का अब तो गया इसके सामने जो भी आया हो गया और अगर डिरेक्टर साब रोई जी की बात करें क्या ब्रीफ था उनका आपके लिए मतलब आपकी किरदार को प्रिपार करवाने के लिए क्या ब्रीफ लिए जी मुझी आद भी याद है कि जब मेरा पहला दिन था तो रोई जी मेरी बैन में आए तो विच वे नाइस तो I want to prepare the scene with you. तो मैंने को बोला मैंने का definitely I would love to. तो जब आप रोई जी के साथ सेट पर होते हो, he doesn't, I mean आपको लगता निये कि आप एक डिरेक्टर के साथ हो, आपको लगता कि he's your friend, आपको इतना comfortable कर देते हैं, तो मैंने रीडिंस करी, तो उने बोला कि आप मुझे ये नही ये चाहिए, ऐसा चाहिए, तो then automatically a person becomes very comfortable और फिर उसके बाद, जो result आएगा वो आप Friday को दिख जाएगा, और काफी दिगज कलाकार भी है, इसमें दिलजीत पाजी है, वरुन शर्मा है, कैसा experience रहा हैं सबके साथ काम तर और on-set कैसा महौल है तो बहुत ही बढ़िया था, ब पेले बहुत मुश्किल था, क्योंकि मुझे अपने करेक्टर में रहना था, लेकिन आप दिलजीत पाजी और वरुन पाजी करेक्टर में आपको रहनीन देंगे, क्योंकि आप आप हसी कंट्रोल नहीं कर सकते, जहां वो खड़े आप इतना हसोगे, इतना हसोगे, कि आप बहुत हसोगे, तो रही डिफिकल फो मी लेकिन बहुत मजा आया, बहुत मजा आया, आपसे और चीज जाने चाहना कि लोगों को हसाना काफी ज्यादा मुश्किल होता है, बहुत मुश्किल है, और आपका किरदार है वो उससे अलग है, तो क्या इन प्योचर आपको करते हों आप देखोगे तो वो देखते हैं यह सी छोड़ जाएगी, तो मुझे बहुत मजा आता है कमेडी करने में, जितने मेरे दोस्त है वो एक्सपेट करते नहीं है क्या यह कॉमेडी करेगा, आप देखोगे तो आपको लोग यह बहुत स्ट लड़का है, लेकिन जब मैटर वेदर एक कमेडी है या फिर एक हॉरर है, या इमोशनल है, ड्रामा है, इफ दिस्क्रिप्ट इस गुड, स्टार्ट इस गुड, प्रोड़क्शन आप्स इस गुड, डेफिनिटल, अगर एक्टर नहीं होता तो मैं क्रिकेटर होता है, क्योंकि I was already into sports, मैंने sports बहुत अधा खेलता था, लेकिन उस ताइम पे इतनी opportunities नहीं थी, अब तो आप IPL आ गया, बहुत opportunities आ गई है, लेकिन एक होता है नहीं के acting का कीड़ा, वो तो बच्पन से ही था, और अमिताब जी और सल्मान की मूवी देख देखे में बड़ा हुआ, मुझे आज भी आदे मैं सल्मान की मूवी देख रहा था, वो जाने जाना वाला, तो मैंने का आए आध बोडी बनानी है, तो भही से मुझे जुनून चुड़ा जोशड़ा किया बोडी बनाते है, आपक उसकी फुकरे मुवी देख रहा था, मैंने का, इस गाइस अमेसिंग, उसकी जो कमेडी ताइमिंग है, इस फैबलूस, और जब मुझे पता चला कि मुझे वरूं की साथ काम करने का मौका मिल रहा है, मैंने का मजा आएगा सेट पर, तो बिलजीर पाजी इस देर, और इस वर इंडिया से लेकर, एक्टिंग की जनली काफी लंबा सफर, सफर तई किया आपने यहां तक आने के लिए, तो क्या आपने ऐसा कुछ पेस किया है, मॉडलिंग के दिनों में, या फिर, देखिए, मैं, मैं, मैं किसी Bollywood fraternity या किसी Bollywood family से belong नहीं करता हूँ, मेरा सुपर साज रहे चुके है, तो उनको प्रूव करना होता है कि या बेटे भी सुपर साज रहेंगे, तो एक क्या होता है, अगर आप एक Bollywood family से belong करते हो, आपको एक push मिल जाता है, आपके ऑल्रीडी contacts बने होते हैं, आपको उसको revive करके आपको उसको प्रूव करना है, तो that's I think that's even more difficult, और अगर आपके newcomer हो, ठीक है, newcomer is also, you know, it's very difficult to get in, but लेकिन एक हमारे पास प्रूव करने के लिए इतनी ज़्यादर responsibility नहीं होती है, जितनी एक stars के बेटों के होती है, क्योंकि उनके जो parents है, वो superstars रहे चुके हैं, तो I think, I think it's probably equal. जो मेरा नेक्स प्रोजेक्ट है, वो निखे लडवानी प्रोड़क्शन के साथ है, मिलाप, जावेल जी इस देरेक्टर, और सिदार्त मलुतरा और रिटेश देश्मुक के साथ काम करने का मौका मिलाप, चिस अमेजिए, I'm a big fan of रिटेश देश्मुक, so that, that will be probably releasing in October which is called Marjaama, ताप मर जास्पर देखेंगे, again in the negative shade. Okay, thank you so much, thank you, thank you, thank you.